Hello friends, good morning, welcome to RY Nursing Classes. तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगी 9th मई के हियरिंग में क्या हुआ। और फ्रेंड्स, काफ़ी समय बाद जो नाइन ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को हियरिंग हुई थी, बच्चे जो है कैंडिडेट्स जो हैं सभी कैंडिडेट बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि बहुत ही अपसेट हो गए थे, क्योंकि काफ़ी लंबा समय दिया गया था नेक्स्ट हियरिंग के लिए। 9th मई का काफ़ी समय, काफ़ी लंबा समय दिया गया था, क्योंकि ये, ये न्यूज़ में आया था, ये दिया गया था कि कमेटी तीन बैठाई जाए और बाकी जो सारे एक्सपीरियंस चेक किए जाए कि किसी भी बच्चे के साथ कोई नाइंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए। अगर छोटी मोटी चीज़ों के लिए जैसे C M S C M O के साइन की वजह से अगर उनको नहीं लिया गया है तो उनको लिया जाए, तो एक्सपीरियंस का इशू था, तो इसको इसलिए इसको इतना लंबा समय दिया गया ताकि जो है आयोग से रिपोर्ट पेश करें 9th मई को कि कितने एक्सपीरियंस वाले बच्चे आ रहे हैं, काउंट कितने, मतलब कि जिनको निकाला गया है कितने हैं, जैसे कि मार्क्स उनके आ रहे हैं और मेरिट लिस्ट में आ रहे हैं और उनको एक्सपीरियंस जस्ट सिर्फ साइन के लिए उनको नहीं लिया गया है, तो ऐसा ना किया जाए, उन बच्चों को लिया जाए। तो ये जो है एक रिपोर्ट बना के 9th मई को देना था। तो फ्रेंड्स, इसलिए काफ़ी समय लग रहा था, इसलिए बच्चे ये भी सोच लिए थे, ये भी सोच रहे थे कि इस उम्मीद में कि चलो लंबा समय है लेकिन ये लास्ट हियरिंग हो सकता है, क्योंकि, क्योंकि ये जो फाइलें चेक करने में प्रोसेस ये काफ़ी लंबा समय लग रहा है, शायद इसलिए लगेगा, शायद इसलिए इतना समय दिया गया है। तो फ्रेंड्स, ये मुझे बताते हुए बहुत दुख हो रहा है, क्योंकि आ, सबसे पहली बात ये है कि जो पुरानी जज थी मंजू रानी चौहान जी, उन, उन्होंने सारा केस जो ये हैंडओवर कर दिया है राजीव जोशी एक नए जज है उनको, अब वो नए सिरे से सब कुछ करेंगे। उन्होंने इस हियरिंग में क्या बोला है कि अब जो है केस जो हुआ है इसमें राजीव जोशी जी जो हैं अब उन्होंने ये बोला है कि अब कमेटी बैठाई जाए। वैसे तो 28 तारीख से ही कमेटी बैठा दी गई थी और ये जो है ये फाइलें चेक हो रही थी, 9th को रिपोर्ट पेश करना था, लेकिन पता नहीं क्या हुआ, लेकिन फिर से अब ये नए जज आ गए हैं, इन्होंने हैंडओवर इनको दिया गया है। अब ये क्या कर रहे हैं अपने अकॉर्डिंग इन्होंने काम शुरू कर दिया है। अब इनको समझना है क्या करना है क्या नहीं करना है। अब उन्होंने क्या किया है कि पैंतालीस दिन का मीन्स फोर्टी फाइव डेज़ का इन्होंने जो है टाइम दिया है आयोग को कि अब और तीन कमेटी, उन्होंने ये भी बोला है कि तीन कमेटी बैठाई जाए, तीन या चार, और उसमें सारे लोग जो है पंद्रह हज़ार फाइलें मीन्स बीस हज़ार जो फर्स्ट लिस्ट में आई थी, सिलेक्शन लिस्ट जो क्वालिफाइड लिस्ट फर्स्ट लिस्ट में आई थी बीस हज़ार आई थी, उसमें से जो कन्वेंशन फॉर्म स्पीड पोस्ट वगैरह जो करना था उसमें सिर्फ फाइलें पहुंच पाई थी पंद्रह हज़ार, और उन्हीं पंद्रह हज़ार जो फाइलें पहुंची थी उन सारी पंद्रह हज़ार फाइलों को फिर से चेक किया जाए और सारे जो आ, मतलब वैलिड जो हैं, मतलब कि सारे लोग जैसे जो मेरिट लिस्ट में बच्चे आ रहे हैं और सेकेंड लिस्ट के दौरान जो मेरिट लिस्ट में आ रहे हैं और सिर्फ उनको एक्सपीरियंस के वजह से या किसी साइन के वजह से नहीं लिया गया तो उन सब बच्चों को लिया जाएगा। और उसके लिए उन्होंने ये फाइलें चेक करने के लिए पंद्रह हज़ार फाइलें मामूली बात नहीं है, काफ़ी ज़्यादा फाइलें हैं। तो ये पंद्रह हज़ार फाइलें जैसे कि पिछले पिछले रिपोर्ट में भी मीन्स छब्बीस तारीख में भी यही कहा था मंजू रानी ने कि इतने दिन का उन्होंने टाइम दिया था और ये रिपोर्ट देना था 9th मई को। लेकिन फिर से अब ये राजीव जोशी जो सर हैं इन्होंने भी बोला है कि इन्होंने क्या है कि सेम वही सारी पंद्रह हज़ार फाइलें जो हैं सब चेक करने के लिए उन्होंने पैंतालीस दिन का समय दिया है। काफ़ी लंबा समय है, मीन्स अट्ठारह जुलाई फ्रेंड्स, अभी मई चल रहा है, फिर जून, फिर पूरा जुलाई मीन्स लास्ट अट्ठारह जुलाई को ये जो है ये नेक्स्ट हियरिंग है। उसमें भी क्या आती है रिपोर्ट, आयोग क्या पेश करता है, क्योंकि मंजू रानी ने भी जो जज है उन्होंने भी यही बोला था, कोर्ट ने आयोग ने क्या पेश किया रिपोर्ट क्या नहीं किया, अब आयोग जाने और वहाँ जो है क्या बात हुआ, क्योंकि जो लाइव देखा जाता है जैसे कि केस चल रहा था तो वो बंद हो गया था। तो फ्रेंड्स कुछ पता नहीं चल सका कि जो है रिपोर्ट, क्योंकि मंजू रानी जी ने भी रिपोर्ट मांगा था 9th मई को, यही पेश करना था एक्सपीरियंस, लेकिन फिर से राजीव जोशी सर ने भी वही सेम कहा, लेकिन उन्होंने टाइम ज़्यादा ड्यूरेशन कर दिया है फोर्टी फाइव डेज। और फिर से सारी फाइलें चेक की जाएंगी और फिर अट्ठारह जुलाई को दी जाएंगी। तो ये जो है ये जो प्रोसेस चल रहा है ये तो चलो ठीक है, लेकिन जो सेलेक्टेड कैंडिडेट है जिनका सब कुछ सही है और उनके लिए दिक्कत की बात है, क्योंकि काफ़ी लंबा समय खींचने वाला है, तीन महीने आप मान सकते हो, मीन्स अट्ठारह जुलाई पूरा जुलाई चला गया, मीन्स जून जुलाई चला गया। और अब क्या है कि अगस्त सितंबर भी मान लो अगर, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि अट्ठारह जुलाई को एकदम फाइनल होने वाला है, पता नहीं आयोग क्या रिपोर्ट पेश करेगा और पता नहीं जज जो है, ऐसा तो है नहीं कि तुरंत वो रिपोर्ट फाइनल कर देंगे, वो लास्ट हियरिंग है, ऐसा नहीं होगा, फिर से कोई ना कोई हियरिंग दी जाएगी। तो ये जो प्रोसेस काफ़ी लंबा होने वाला है, तो सिलेक्टेड कैंडिडेट के लिए डिले हो रहा है, तो फ्रेंड्स उनके लिए दिक्कत की बात आ जा रही है क्योंकि काफ़ी लंबा समय खींच रहा है उनको, जो सी एच ओ का जॉब छोड़ के बैठे हुए हैं, जो अदर स्टेट में जो है अपना अदर स्टेट के हैं, इधर का यूपी का जो वो अपना रजिस्ट्रेशन करा लिए हैं, सबके लिए कितनी दिक्कत हो रही है, कोई नहीं समझ रहा है, सरकार नहीं समझ रही है। तो फ्रेंड्स आप सभी को, क्योंकि ऐसा इसमें नहीं लिखा हुआ है कि ज्वाइनिंग में ज्वाइनिंग रोका रोका जाएगा या फिर स्टे लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है इसमें। तो फ्रेंड्स इसमें बस इतना ही लिखा हुआ है कि बस ये 45 दिन का समय दिया गया है और फिर से पंद्रह हज़ार फाइलें चेक की जाएंगी और 18 जुलाई को पेश की जाएंगी। अब उस दिन क्या होता है, क्या ऐसा तो है नहीं कि फिर से दोबारा हियरिंग ना आए, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। तो काफ़ी लंबा समय खींचने वाला है। तो जितने भी सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं मैं उनसे यही कहूँगी कि आप सभी का लॉस हो रहा है, क्योंकि आप सभी के लिए एटलीस्ट आप सब क्या करो, आप जाके सीएम योगी जी से मिलने की कोशिश करो, क्योंकि आ, बात करने की कोशिश करो, क्योंकि आप सभी के लिए जो जॉब छोड़ के बैठे हुए हैं, अदर स्टेट में रजिस्ट्रेशन करा के बैठे हुए हैं और उसी की उम्मीद में कितना स्ट्रेस को सफ़र कर रहे हैं, कितना स्ट्रेस से सफ़र कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए दिक्कत की बात है। तो आप सभी को ज्वाइनिंग चाहिए, तो आप सभी को अब एकजुट होकर joining process को आगे बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, सीएम योगी जी से मिलना पड़ेगा, ताकि ऐसा ना लगे कि सरकार तो सोई है, ऐसा ना लगे कि कैंडिडेट्स भी सो गए हैं जिनका एटलीस्ट आपको ज्वाइनिंग चाहिए। आप आपको आप घर बैठे हो, आपको इतना स्ट्रेस आपको इतना स्ट्रेस हो रहा है, आप इतने परेशान हो, आप बताओ सरकार को, आप सीएम योगी को बताओ कि हम इतना परेशान हैं और क्या क्या दिक्कतें हैं। उनको नहीं मालूम, किसी को किसी की नहीं पड़ी है, सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं। तो दिक्कतें आपको हो रही हैं तो आपको अपनी आपकी ज्वाइनिंग में लेट हो रहा है, तो आपको कुछ करना पड़ेगा फ्रेंड्स। आप जो है निगेटिव वे में सोचते हो, आप मैं वीडियो बनाती हूँ तो इस तरह का अगर बोलूँगी तो आप लोग निगेटिव वे में लोगे, लेकिन आपके लिए मैं बोल रही हूँ, आपके फ़ायदे के लिए बोल रही हूँ। मैं अगर ये बोलती कि चलो ठीक है ज्वाइनिंग आ जाएगा, चिंता की बात नहीं है, ज्वाइनिंग में स्टे नहीं लगा है और आप टेंशन फ्री रहो, आपके लिए दिक्कत नहीं है, तो फिर उससे क्या फ़ायदा होने वाला है। मैं ये नहीं बोल रही है, मैं ये भी बोल रही हूँ कि इसमें ज्वाइनिंग के लिए कोई स्टे नहीं लगा है, लेकिन joining process चलता रहेगा, लेकिन कब तक चलता रहेगा जब तक ये क्लियर नहीं हो जाता, और काफ़ी लंबा समय है। तो आपको इतनी प्रॉब्लम हो रही है तो आप सरकार को बताओ, आप जाके बात करो, मिलो, और आपको एकजुट होना पड़ेगा। दो चार दस बारह बच्चों से कुछ नहीं होगा, आप लोग एकजुट होकर काम करो और आपकी ज्वाइनिंग जो है उम्मीद बढ़ जाएगी आने की, क्योंकि लंबा समय तो लग रहा है। जो बच्चे जैसे कि जो बच्चे बच्चों के लिए दिक्कत आ रही है, उनकी तो दिक्कतें हैं ना, उन उनको तो है ना लंबा समय भले लगे लेकिन उनका हो जाए, लेकिन आपका सब कुछ क्लियर है ना, तो एटलीस्ट आपका तो आना चाहिए ना। तो आप आप जो है अपनी प्रॉब्लम सरकार को बताओ, आप जाओ बात करो और हर एक कोशिश करो जिससे आपकी ज्वाइनिंग सरकार को ये ना लगे कि बच्चे जो है सोए पड़े हैं। तो आप लोग जाके कोशिश करो, और ऐसा कुछ नहीं है ज्वाइनिंग के लिए स्टे नहीं लगा है, ज्वाइनिंग पे कोई ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है कि ज्वाइनिंग आपकी जो है रोक दी गई है या ज्वाइनिंग नहीं आएगी तीन महीने तक, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। लेकिन डिले तो हो रहा है, इतना समय लग रहा है। फाइलें जो है ये भी न्यूज़ में आई थी, मैंने इस पर वीडियो बनाया था कि जो फाइलें हैं आयोग से भेजी गई थी वो भी मंगवा ली गई। तो फ्रेंड्स ये सब क्यों हो रहा है, लिखा भी नहीं है लेकिन ये सब हो रहा है ना, आपका डिले हो रहा है। तो मैं यही बोलूँगी आप जाओ और गवर्नमेंट से, यूपी सरकार से आप जो है अपनी प्रॉब्लम्स बताओ और एटलीस्ट आपकी ज्वाइनिंग आनी चाहिए। तो फ्रेंड्स मुझे यही कहना है, तो आप कोशिश करो, लेट आपको हो रहा है, ज्वाइनिंग आपकी ज्वाइनिंग आपकी ज्वाइनिंग में देरी हो रही है, तो आपको कोशिश करना पड़ेगा, आपको कुछ करना पड़ेगा और एकजुट होकर काम करना पड़ेगा। दो चार दस बारह बच्चों से कुछ नहीं होने वाला, आपको सारे लोग को एकजुट होना पड़ेगा। तो फिर फ्रेंड्स कोई भी update आता है तो मैं बताऊंगी, ज़रूर बताऊंगी। और बाकी बस यही कहूँगी कि आप लोग को ज्वाइनिंग चाहिए तो आप लोग कुछ करो और यूपी सरकार से बात करो, अपनी प्रॉब्लम्स बताओ, कितनी दिक्कतें आपको हो रही है, कितनी प्रॉब्लम से आप सफ़र कर रहे हो, तभी कुछ हो सकता है फ्रेंड्स। ऐसे चुप रहने से या फिर पॉजिटिव वे में हर चीज़ को ले लेने से नहीं कुछ होगा, कुछ थोड़ा सा अंदर डर होना चाहिए क्योंकि डिले तो आपका ही हो रहा है ना। तो फ्रेंड्स कोई भी update आता है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी और कोई भी इन्फॉर्मेशन आता है रिगार्डिंग nursing या कोई भी लेटेस्ट वैकेंसी आती है तो अगर आप नए हो, अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना और कोई भी अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कर देना और दूसरों को शेयर कर देना। Thank you very much friend, all the best.